पानी की तलाश में लगल कुवे में गिरे दो जंगली सांड आदिवासी उने रस्क्यू कर वचाई जान। शिपर जले की फहरी थाना शेतरांतर के जंगल से लगे डंग वर्वे गाव में पानी की तलाश में दुम जंगली सांड लगल कुवे में गिर पड़े। कुवे में जंगली सांडू की गिरने की सूचना ग्राम द्वारा प्रिश्रासन को दीगे। लेकि दो दिन गुजर जाने के बाद भी कुवे में गिरे जंगली सांडू को निकालने का प्रिश्रासन द्वारा कोई प्रयतन नहीं किया गया। इस मामने में पत्रकार और समाजर सेवी धर्मीन डिशर्मा ने सोशल मीडिया पर प्रप्रशासन उर्गायों की नाम पर राजनी की चमकाने वाले संगठनों से भी सांडों को कुवे से बाहर निकाले में मदद करने की अपील की थी लेकिन इसका नतीचा भी सीफर निकला जिसके बाद डांगवर वे गाव के आदिवासी उन्हें कोई में गिरे सांड की जान बचाने के लिए रस्क्यू आपरेशन करने करने लिया कोई में उतर कर रसों की मदद से निकाल बाहर बिश्यन claws करे सांडू की जान बचाने उन्हें कोई से बाहर निकालने के लिए वे गाव के आदिवासी आंगई जिसके बाद शूरुआ कोई में से रस्क्यू आपरेशन कमर में रस्ता बांग कर कुछ हिमत वाली य।क, 40 सपीट गहरे कुए में उतरे फिर रसो के मदद से बारी बारी से सांडू को कुए के बाहर निकाल कर उनकी जान बचाई